रेडियो खांची 90.4 FM पर प्रसारित किए जाने वाले विषय वस्तु का सारा क्रेडिट प्रस्तुतकर्ता को दिया जाता है। हमारा मकसद है समाज में ज्ञान एवं सकारात्मकता को आगे बढ़ाना।
आप सुन रहे हैं रेडियो खांची 90.4 FM, हम सब का रेडियो। मैं Dr.Kamal Kr. Bose, अध्यक्ष, हिंदी विभाग, संत जेवियर कॉलेज, रांची। आज मेरी वार्ता का विषय है भूमंडलीकरण, संस्कृति, साहित्य, समाज और भाषा। भूमंडलीकरण के युग में भारतीय संस्कृति, साहित्य, समाज और भाषा में बड़ी तेजी से परिवर्तन आ रहा है। इस परिवर्तन की रफ्तार के साथ आबादी के सक्षम लोगों का एक छोटा सा हिस्सा ही चल पा रहा है। दूसरी ओर वंचितों, गरीबों, किसानों, मजदूरों आदि की एक बड़ी आबादी इस परिवर्तन की नकारात्मकता को झेल रही है। वैसे परिवर्तन तो समाज के हर वर्ग में आया है, लेकिन उसके स्तर में आसमान ज़मीन का अंतर है। वस्तुतः भारतीय समाज में भूमंडलीकरण की चेतना का अधकचरा विकास हुआ है। ऐसे विकास के पीछे कारण भी स्पष्ट है कि भारतीय समाज पश्चिम की संस्कृति का अंधानुकरण कर रहा है। इस प्रवृत्ति के कारण समाज में जिस कोटि की भूमंडलीय चेतना का विकास होना चाहिए था, नहीं हो पाया है। भूमंडलीय चेतना का सही दिशा में विकास तभी संभव हो पाता जब भारतीय संस्कृति और आचार विचार पर आधारित सांस्कृतिक और सामाजिक परिवर्तन होता, किंतु ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। भारत में जिन्होंने पश्चिमी जीवन शैली का अंधानुकरण किया, उनके हृदय में यह बात है कि उनकी भारतीय संस्कृति के तत्व जड़ हैं और त्याज्य हैं। दूसरी ओर समाज में ऐसे भी लोग हैं जिनकी आबादी ज़्यादा है और जो पश्चिमी सांस्कृतिक प्रभाव से अपने को दूर रखते हैं। वे पश्चिमी संस्कृति को अपसंस्कृति की संज्ञा देते हैं, उसके किसी भी तत्व को स्वीकार करने में हिचकते हैं और कुछ स्वीकार भी करते हैं तो वो उनके तन पर के कपड़ों तक ही सीमित रह जाता है, दिल और दिमाग तक नहीं जाता है। यानी बड़ी आबादी रूढ़िवादिता को कायम रखना चाहती है तो दूसरी ओर समुन्नत और समृद्ध समर्थ वर्ग के लोग नकल की प्रवृत्ति के साथ पश्चिमी संस्कृति को अपना रहे हैं। इन समर्थ और समृद्ध लोगों की मानसिकता भी दोहरी है, स्वयं के लिए अलग और दूसरों के लिए अलग, स्त्री के लिए अलग और पुरुष के लिए अलग, पुत्र के लिए अलग और पुत्री के लिए अलग। यानी वे अधकचरी मानसिकता के साथ, नकल की प्रवृत्ति के साथ अपनी पहचान भी खो रहे हैं और जो नई पहचान बना रहे हैं वह न तो पश्चिमी है और न ही भारतीय, उसमें अधकचरापन है।
उनकी संस्कृति मात्र दिखावे के लिए है, ये बताने के लिए है कि वे आधुनिक हो गए हैं। आधुनिकता के बुखार से तपते ऐसे लोगों की हरकतें भारतीय संस्कृति, समाज, साहित्य और भाषा को लगातार अपमानित कर रही है। इस परिस्थिति में ये देखना ज़रूरी है कि भारतीय समाज में सांस्कृतिक, सामाजिक, साहित्यिक और भाषाई परिवर्तन किस कोटि का हुआ है और क्यों हुआ है। भूमंडलीकरण कोई आज की प्रक्रिया हो ऐसी बात नहीं है। हमेशा दुनिया के विभिन्न देश एक दूसरे के करीब आते रहे हैं। विभिन्न धर्म और समुदाय के लोग अपने देश से दूसरे देशों में आते जाते रहे हैं। उनके बीच विचार और व्यवहार का आदान प्रदान होता रहा है। वे आपस में सांस्कृतिक और भाषाई आदान प्रदान के साथ साथ ज्ञान विज्ञान का आदान प्रदान भी करते रहे हैं। लेकिन तब दो समुदायों या दो देशों के बीच जो सांस्कृतिक आदान प्रदान होता था, वो एक तरफा नहीं होता था। उनके बीच एक सम्मिश्रित संस्कृति बनती थी। एक समुदाय दूसरे समुदाय से संस्कृति के तत्वों को लेते थे और हर एक अपनी संस्कृति को परिमार्जित करता था। बेहतर मानव जीवन को पाने के लिए आज के दौर के अमेरिकी नेतृत्व वाले भूमंडलीकरण में दुनिया के हर देश पर अमेरिकी या कहें तो पश्चिमी संस्कृति का एक तरफा आगमन हो गया है, वो भी बहुत तीव्र गति से। ये एक सांस्कृतिक हमले की तरह ही समाजशास्त्रियों के द्वारा देखा गया है। भारत भी इस प्रक्रिया से अछूता नहीं है। इस भूमंडलीकरण के दौर में भारत का समाज और उसकी संस्कृति की पहचान, उसकी सुगंधि, उसका लालित्य, उसका वैचारिक पटल सब कुछ धुल गया है। अमेरिकी संस्कृति की पगलाई उफनती नदी की धारा में। सांस्कृतिक दृष्टि से आज का भारतीय समाज संक्रमणकालीन स्थिति में है। यहाँ के अधिकांश लोग न तो अपनी संस्कृति से अलग हो पा रहे हैं और न ही अमेरिकी संस्कृति को पूर्णता में स्वीकार कर पा रहे हैं। भारतीय समाज में जिन्होंने आधुनिकता की चादर ओढ़ी है, वे भी वस्तुतः न आधुनिक हैं और न सुंदर और नूतन परिमार्जित संस्कृति में ही हैं, बल्कि यह कहना उचित होगा कि अधिकांश भारतीय आज एक अंधी गुफा में प्रवेश कर गए हैं। उनके नूतन चेतना का स्वर विकृति का शिकार है। भारतीय समाज अपने वसुधैव कुटुंबकम की संस्कृति और नीति पर अपनी संस्कृति को सदा से ही सर्वग्राही और समावेशी बनाए रखा है। लेकिन आज चिंता का विषय यह है कि समाज भारतीय संस्कृति का परिमार्जन नहीं कर पा रहा है, बल्कि यह विस्थापन की ओर ही अग्रसर हो रहा है या फिर एक अधकचरी संस्कृति का निर्माण कर रहा है, जिसमें अमेरिकी संस्कृति के वे रंग ज़्यादा हैं जो भारतीय जीवन को बदरंग करते हैं, बदशक्ल बनाते हैं।
इस देश के भूमंडलीकरण के इस दौर में बहुत से समुदाय महसूस करते हैं कि वे रात में सोते हुए अपने गांव देहात से न्यूयॉर्क की सड़क पर पहुंचा दिए गए हैं और जागने के बाद उनको लगता है वे पृथ्वी पर नहीं हैं, बल्कि किसी और ग्रह में ठेल दिए गए हैं। वे अचंभित हैं अपनी गरीबी, अपने तन के फटे वस्त्रों और न्यूयॉर्क की सड़कों पर अमीरों की चमचमाती कारों को देखते हुए, अमेरिकी लोगों के तन पर के कपड़ों को देखते हुए, उनके भव्य होटलों को देखते हुए और याद करते हैं अपने गांव देहात की पगडंडियों पर पीने के पानी के लिए उनका दस किलोमीटर पैदल चलना, सप्ताह में कई दिन सोते चूल्हों को व्यवस्था के साथ देखना और जब ये फटे कपड़ों में उनकी बेटियों के शरीर के झांकते अंगों को याद करते हैं तो उनका सर शर्म से झुक जाता है। लेकिन तभी वो याद करते हैं कि अमेरिकी शहर के युवक और युवतियां ब्रांडेड फटे जीन्स में चले आ रहे हैं। झलकती जांघों का प्रदर्शन करते हुए वे उनको कुछ राहत मिलती है कि गरीबी और अमीरी के इस जीन्स में एक पुल है समता का। और जब इस स्वप्न से वो भारतीय समुदाय निकलता है तो वह भी नकल करने लगता है और पहनने लगता है अपने आर्थिक औकात के ब्रांडेड फटे जीन्स की नकल। सपने देखने लगता है दस सितारा होटलों और चमचमाती कारों का, तो उसमें अवसाद के लक्षण प्रकट होते हैं। वो भारतीय नकली जीन्स तो खरीद सकता है, लेकिन हर दिन चूल्हा नहीं जला सकता और उसके लिए होटलों में खाना तो सपनों से भी ज़्यादा कठिन है। अमेरिकी नेतृत्व वाले इस भूमंडलीकरण में असीम आर्थिक असमानता ने भी आम भारतीय समुदायों, विशेषकर निम्न वर्ग और मध्य वर्ग के समुदायों को कठिन सांस्कृतिक परिस्थिति में लाकर खड़ा कर दिया है। आज उनकी संस्कृति ही नहीं मिट रही है, बल्कि उनको सांस लेना भी मुश्किल हो रहा है। अभी इस समय उनको ऐसे साहित्य की ज़रूरत है जो नूतन वैश्विक चेतना का निर्माण उनके लिए कर सके, उनको सही राह दिखलाए और उनको जीने की कला ऐसी दे जो भारतीय संस्कृति के आधार पर एक आधुनिक परिमार्जित संस्कृति हो। ये सत्य है कि जो संस्कृति समय के अनुसार सही दिशा देने में, सही सोच विचार के साथ परिमार्जित करने में सफल नहीं होती, वह या तो पिछड़ जाती है या मिट जाती है। भारतीय समाज को भूमंडलीकरण के इस दौर में इन अपसंस्कृतियों का सामना करना पड़ रहा है, वे हैं उपभोक्तावादी ब्रांडेड संस्कृति, उनसे जनित और प्रभावित मीडिया, विज्ञापन का मायावी जाल जो मानसिक दबाव बनाकर उपभोक्ता बनाता है, शीलता और नैतिकता के नैतिकता को अचंभित करने वाली परिभाषाएं, नारी का नूतनता के साथ शोषण, उच्च वर्ग और प्रभावी लोगों के बीच बढ़ता भ्रष्टाचार, बढ़ता अपराध, आतंकवाद आदि। और इन सबसे प्रभावित भारतीय जन समुदाय और उनका साहित्य, भाषा, जीवन शैली, सोच, चिंतन, आध्यात्मिकता और रोटी के लिए बढ़ती हुई संघर्ष लीला। ये नकारात्मक तत्वों में एक तत्व अश्लीलता को देखें तो यह स्पष्ट हो जाता है कि उसकी परिभाषा पहले की भारतीय परिभाषा के विपरीत है और उसका इथिकल कोड भी, यानी उसकी नैतिकता भी नूतन सोच पर है, जिसे भारतीय संस्कृति में अनैतिक कहा जाता रहा है। आज के भूमंडलीकरण में श्लीलता खुलेपन में है, नग्नता में है, विकृत एक्सपोजर में है, विकृति बॉडी लैंग्वेज में है, विकृति भाषा में है। उस विकृति का शिकार तो अभिवादन और प्रशंसा के शब्द में भी हो गए हैं। कभी पश्चिम में भी वेश्याओं के लिए प्रयुक्त होने वाले अंग्रेजी शब्द hot, sizzling, burning, sensuous, sexy, hot chick आदि आज हिंदी में धड़ल्ले से प्रयोग में आ रहे हैं। अपने घर और बाहर की लड़कियों को खुश करने के लिए बोल रहे हैं hi sexy, hi sizzling, hi hot आदि। यह भाषाई अपसंस्कृति के वैश्वीकरण की एक छोटी सी तस्वीर है। आज बाजारवाद में बाजार घर में दिखता है, लेकिन घर में घर नहीं दिखता। दिखता है tiles, modern washroom, mini gym, hello hi की बोलचाल वाली भाषा आदि। परिवार के नाते रिश्ते अब भारतीय संस्कार से दूर होते जा रहे हैं। आपसी संवाद और व्यवहार भौतिकतावादी या बाजारवादी हो गया है। समाज में अनियोजित और अनियंत्रित परिवर्तन हो रहे हैं अधकचरी मानसिकता के साथ, और इस मानसिकता में सबसे ज़्यादा भुक्तभोगी हैं स्त्रियां। पहले भी बाजार की छिपी ढकी वस्तु थी और आज बाजार की प्रथम वस्तु है। रात दिन खुले उन्मुक्त बाजार में, इंटरनेट पर भी, हिंदी सिनेमा में भी, हिंदी के साहित्यकारों में भी। गनीमत है कि कुछ साहित्यकार इसी अपसंस्कृति से लड़ने वाले साहित्य का सृजन कर रहे हैं और नूतन चेतना के लिए वातावरण भी बना रहे हैं। हिंदी के साहित्यकार का एक वर्ग पश्चिम के फेमिनिज्म यानी स्त्री विमर्श कर उनको फ्री सेक्स के लिए, लिव इन के लिए, समलैंगिकता के लिए उत्प्रेरित कर रहे हैं, तो साहित्यकारों का एक वर्ग भारतीय संस्कृति के अनुरूप स्त्री विमर्श को अपने साहित्य में संतुलित भाषा में उपस्थित कर रहा है। अनेक व्यंग्य उपन्यासों का सृजन तो नूतन सामाजिक, आर्थिक, साहित्यिक, धार्मिक विसंगतियों पर पूरी तात्कालिकता के साथ हमला कर रहे हैं।
हाशिए के लोगों के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं। कुछ साहित्यकार खुश हैं कि दुनिया के 25 से भी अधिक देशों में वेश्यावृत्ति को कानूनी मान्यता मिल गई है। भारत में समलैंगिकता को कानूनी जामा पहना दिया गया है और उनकी उम्मीद है कि भारत में अब वेश्यावृत्ति भी कानूनी मान्यता प्राप्त कर लेगी। दूसरी ओर ऐसे अनेक उपन्यासकार, व्यंग्यकार, कवि, आलोचक अमेरिकी अपसंस्कृति को नकारते हुए हिंदी में साहित्यिक कर्म कर रहे हैं। कुछ लोग भारत को रूढ़िवादी कहते हुए अघाते नहीं हैं, जबकि अमेरिकी संस्कृति के समस्त नकारात्मक तत्वों को विश्व के अनेक देशों में पाबंदी लगा दी गई है, जिनमें एक अत्याधुनिक फ्रांस भी है। अतः अब संस्कृति की साहित्यिक कृतियों में प्रखरता के साथ, आक्रोश के साथ आलोचित किए जाने की ज़रूरत है। ऐसी आलोचना तो कबीर ने भी कभी की थी, जब धर्म और समाज में विकृति छाने लगी थी। दक्षिण भारत के बारहवीं शताब्दी के वसव कवियों ने भी विकृतियों की धज्जियाँ उड़ाई थी, लेकिन आज तो सर्वत्र विकृतियाँ ही दिख रही हैं। संस्कृति हो या आर्थिक, सामाजिक, धार्मिक, राजनीतिक जीवन हो, सब में विकृतियों का समावेश थोक भाव में हुआ है। आज विसंगति के बोल, विवाद के बोल ही समाचार बन रहे हैं और वही साहित्य में विवेचित भी हो रहे हैं। संगतिपूर्ण बोल या सत्य बोल की कीमत न समाचार जगत में है, न साहित्य जगत में। अलका सरावगी के उपन्यास कलिकथा बाया बाईपास में किशोर बाबू पंडित जी से कहते हैं, ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत को जितना लूटा था, उससे हजारों गुना लूट अब विदेशी कंपनियाँ हमारे देश में कर रही हैं। डॉलर की तुलना में रुपये का दाम इतना गिरा दिया है कि यहाँ से एक करोड़ का माल विदेश जाता है तो उसकी कीमत मिलती है एक चौथाई। कहने का तात्पर्य है कि भूमंडलीकरण के प्रभाव आज उपन्यासों के विषय हैं। राजू शर्मा का विसर्जन देखें तो पता चलेगा कि विकृतियों के कारक तत्व क्या-क्या हैं। दूसरी ओर रविंद्र काले के उपन्यास ए बी सी डी में भारत से पलायन की ललक लिए भारतीय युवा पीढ़ी पर तंज करता है। उपन्यास में एक माँ अपने बेटे से बोलती है, नागरिकता लेने के, के लिए न जाने कितने सच्चे झूठे शपथ पत्र तुमने दाखिल किए थे, मेरा मुंह न खुलवाओ। और पुत्र का जवाब आता है, माँ तुम जिसे जानती नहीं हो कि उसी ऋषि मुनियों की धरती से छल छद्म से कितने लोग यहाँ आते हैं। कोई सगे बहन से फर्जी शादी रचाकर चला आता है तो कोई बहू से। जितनी झूठी शादियाँ और झूठे तलाक यहाँ के हिंदुस्तानियों के बीच होते हैं, किसी दूसरे मुल्क के लोगों के बीच न होते होंगे। माँ का आक्रोश और बेटे का जवाब क्या ये नहीं बताता यह भारतीय माँ और बेटे के बीच कैसा विश्वास पैदा हो गया है और नई पीढ़ी की मानसिकता में क्या विकार पैदा हो गया है। विवाह संस्था में विकृति उत्पन्न करने की चेष्टा को उषा प्रियंवदा ने अपने उपन्यास अंतर अंतर्वेशी में दिया है।
उन्होंने देखा कि बनारस की एक परंपरागत मध्यम वर्गीय परिवार में जन्मी चुनमुन अमेरिका जाने के क्रम में चुनमुन से बांसुरी, वनश्री और फिर वाना बन जाती है और समलैंगिकता को अपनाने की ओर कदम बढ़ाती है। अपने पति के मित्र से विवाह कर लेती है और ऐसा करते हुए उसके पास एक अमेरिकी सोच है। रविंद्र वर्मा का उपन्यास दस बरस का भंवर बाजारवाद और उपभोक्तावाद को देखता, परखता और विवेचित करता है और उस उपन्यास के इस संवाद में दिख जाता है। हम जिस समय में जी रहे हैं उसमें सिजोफ्रेनिया का अंदेशा और भी ज़्यादा है। यह ऐसा समय था जिसमें देश के एक तिहाई लोग भूखे थे और एक चौथाई लोग पिज़्ज़ा खा रहे थे। बाकी लोग पिज़्ज़ा की प्रदर्शन खिड़की में आंख गड़ाए खड़े थे। आज की इस हिंदी उपन्यास अखबारों की तरह तात्कालिकता वाले होते चले आ रहे हैं और उनका स्वरूप भी बहुत पन्नों वाला समाचार पत्र की तरह हो गया है। पश्चिम के साहित्य में जिस प्रकार अपशब्दों का प्रयोग होता है, वैसा ही प्रयोग राजेंद्र यादव, काशीनाथ सिंह, डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी आदि ने किया है। ज्ञान चतुर्वेदी के उपन्यास हम न मरब में आपत्तिजनक गालियों की संख्या दो सौ बहत्तर से ज़्यादा है। वे स्त्रियों को अपमानित और लज्जित करने वाली हैं। हिंदी के सभी विधाओं में रचे जा रहे साहित्य में भाषा पर भूमंडलीकरण का बहुत गहरा प्रभाव पड़ा है। कुल मिलाकर कहा जा सकता है कि भूमंडलीकरण ने भारतीय समाज, संस्कृति, साहित्य और भाषा में बहुत परिवर्तन आया है और इस परिवर्तन में सार्थक परिवर्तन के तत्व नाम मात्र के हैं और नकारात्मक तत्व थोक भाव में उपस्थित हैं।